संसार में ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो पुण्य कमाना नहीं चाहता हो? प्रतिदिन हम मनुष्यों को पुण्य अर्जित करने की आकांक्षा में तरह तरह के यत्न करते हुए देखते तो हैं। इन आकांक्षा की पूर्ति के लिए भारतीय सनातन संस्कृति में सदकर्मों के साथ विविध धार्मिक विधि विधान व अनुष्ठानों में मन, कर्म, वचन से संलग्न होने के कई मार्ग भी बताए गए हैं। यथा पूजा अर्चना, दान स्नान, जप तप और यज्ञ हवन, यह सभी पुण्य प्राप्ति के ही एक मार्ग हैं। इन धार्मिक अनुष्ठानों के साथ हमारे ऋषि मुनि व मनीषियों ने परोपकार को सर्वोत्तम व सुलभ मार्ग बताया है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने मानस में परोपकार की महत्ता बखूबी समझाई भी है। प्रकृति भी हमें सर्वत्र परोपकार के ही दर्शन कराती तो है, पर हमें दिखता नहीं है। जैसे सूर्य द्वारा प्रकाश प्रदान करना, जिस प्रकाश की एवज में हम उसे कुछ देते नहीं हैं, यह इस सूर्य द्वारा किया हुआ एक परोपकार ही तो है। सूर्य द्वारा ऊर्जा दिया हुआ, सूर्य द्वारा उष्मा दिया हुआ, चंद्रमा द्वारा प्रदान शीतलता, मेघों द्वारा प्रदान अभिसिंचित वह अमृत समान जल, पेड़ पौधों द्वारा दिया हुआ पुष्प व फल, सुगंध और सबसे बड़ा प्राण वायु जिससे हम जीते हैं, यह क्या है? इन प्रकृति द्वारा दिए हुए यह परोपकार ही हैं जिसके बल पे हम जिंदा हैं, और इस परोपकार के बदौलत हम उन्हें क्या देते हैं? हम उन्हें किस प्रकार उनका आदर स्नेह लौटाते हैं? हमारे ऊपर एक ऐसी क्या व्यवस्थाएं होनी चाहिए जिससे हम परोपकार की भावना से जुड़ सकें, परोपकार के और भी तल तक पहुंच सकें। जैसे उपक्रमों में परोपकार की उदार भावनाओं के ही दर्शन होते हैं। परोपकार का शाब्दिक अर्थ है दूसरों की भलाई, दूसरों की मदद कर देना ही तो परोपकार है, जिससे आपका निजी हित न हो, जिसमें आपका कोई फायदा ना हो, जिससे आपका सीधा कोई लाभ न हो, वैसे कामों को अगर आप करते हैं, सतत लगातार करते रहते हैं, तो निसंदेह यह परोपकार की श्रेणी में जाती है। शाब्दिक अर्थ से भी अगर इतर सोचें तो दार्शनिक दृष्टि से भी प्रतिफल प्राप्ति की आशा से, परमार्थ की भावना से किया गया हर एक कार्य परोपकार के अंतर्गत आता है। स्वामी विवेकानंद ने कर्म योग में लिखा है, हमें सदैव परोपकार करते ही रहना चाहिए।
एक दाता के ऊंचे आसन पर खड़े होकर और अपने हाथ में दो पैसे लेकर यह मत कहो कि ए भिखारी, ले यह मैं तुझे देता हूँ। तुम स्वयं इस बात के लिए कृतज्ञ रहो कि तुम्हें वह निर्धन व्यक्ति मिला जिसे दान देकर तुमने स्वयं अपना उपकार किया है। धन्य पाने वाले नहीं होते, देने वाले होते हैं। इस बात के लिए कृतज्ञ रहो कि संसार में तुम्हें अपनी दयालुता का प्रयोग करने का अवसर प्राप्त हुआ। स्पष्ट है कि निष्काम होकर परोपकार की भावना से दीन दुखियों की सेवा कीजिए, यही सेवा आपको परलोक सुधारने का भी पुण्य प्रदान कर देगा। इसके लिए कहीं से अलग से मार्ग प्रशस्त करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप अपने नियति से और निरंतर करने वाले कार्यों से ही आप अपने आगे के मार्ग को प्रशस्त करेंगे और आने वाले भविष्य के साथ साथ आने वाले लोक परलोक को भी सुधार कर आप एक कीर्तिमान रचेंगे। क्योंकि व्यक्तिगत स्वार्थ से जीना यह तो सिर्फ जानवरों का भी काम नहीं है। केवल व्यक्तिगत हित ही सोचना, केवल व्यक्तिगत दुनिया ही बनाना, केवल स्वयं में जीना, स्वयं का लाभ, स्वयं से रहना, स्वयं से उठना, स्वयं से सोना, स्वयं से खोना और स्वयं में ही मिट जाना, यह तो दुनिया ही नहीं हुई। दुनिया तो तब हुई जब आपसे किसी और को कुछ मिले, आपके द्वारा किसी और को कुछ प्राप्त हो रहा हो और उसका श्रेय आप न ले रहे हो। यदि आप किसी को कुछ देकर उसके एवज में कुछ लेते हैं तो यह परोपकार न होकर एक यह बिजनेस हुआ और इस बिजनेस का रिजल्ट आपको अभी मिल चुका है, इसलिए आगे अब कुछ नहीं मिलने वाला है। तो अगर आप परोपकार की भावना से किसी की सेवा कर रहे हैं तो निसंदेह आप उसकी एवज में कुछ न लें। आप अपने परोपकार को निरंतर निस्वार्थ और एक अलौकिक जिंदगी के लिए चलाते रहें। आपको यह एक सकारात्मक ऊर्जा देगा और इस सकारात्मक ऊर्जा के माध्यम से आप एक विशिष्ट और बेहतर इंसान स्थापित कर पाएंगे खुद को और अपने आने वाले पीढ़ियों के लिए, और लोगों के मन में आपके प्रति एक ऐसे व्यवहार उत्पन्न होंगे जिससे आप एक हमेशा कर्मयोगी, धर्मयोगी और सुमार्गी कहलाएंगे।